हाय डियर स्टूडेंट, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने इस चैनल पर। और आज के इस video में मैं बात करने वाला हूं क्लास टेंथ के mathematics में area related to circle से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। चलिए देखते हैं इन सभी को। यहाँ पे क्या क्या है ये क्वेश्चन। यहाँ क्या है, a figure A O B C A represents a quadrant of a circle of radius 3.5 centimetre with centre O, calculate the area of this shaded region. ये आपका क्या है, शेडेड रीजन का एरिया कैलकुलेट करना है। तो यहाँ आप देखेंगे ये क्या है, एक क्वाड्रेंट है। किस पार्ट का क्वाड्रेंट है, मतलब एक कोई सर्कल होगा, उस सर्कल का केवल एक चौथाई भाग वो दिया हुआ, यानी ये सिर्फ इतना पोर्शन लिया गया है। आप यहाँ देख सकते हैं केवल हमने क्या किया, इतने पोर्शन को यहाँ पर ले रखा है, यहाँ पर ये पार्ट, क्योंकि यहाँ पे कितने डिग्री का एंगल होगा, 90 डिग्री का एंगल होगा। ये आपके लिए है, बिल्कुल ये समझ लीजिए कि कभी भी किसी सर्कल का क्वाड्रेंट होता है तो उसके सेंटर पे बनने वाला जो एंगल होगा वो कितने डिग्री का होगा, 90 डिग्री का होगा। चलिए यहाँ थीटा इज इक्वल टू आप गिवन that में अगर आप लिखना चाहें क्या क्या यहाँ है गिवन that में, तो आप लिख सकते हैं theta is equal to 90 degree. ठीक है, इसी के साथ साथ देखिए शेडेड रीजन का एरिया निकालने के लिए अपना क्या कॉन्सेप्ट कहता है। आप सबसे पहले क्या करें, क्वाड्रेंट के एरिया को निकालें। क्वाड्रेंट के एरिया को निकालने के लिए सर्कल के एरिया में हम क्या करते हैं, 4 से डिवाइड करते हैं, तब जाकर के हमको मिलता है। नहीं तो आप अगर सेक्टर के एरिया के फार्मूले में आप थीटा के प्लेस पे 4 रख के सॉल्व करें तो भी आपको, सॉरी थीटा के प्लेस पे आपको 90 रख के सॉल्व करना, जिससे कि ये आपको पता चल जाएगा कि वहाँ पे एरिया कितना होगा। तो थीटा अगर आप चाहें यूज करना तो भी आपके लिए है सॉल्व करने का तरीका, नहीं यूज करना चाहते हैं तो क्वाड्रेंट के एरिया का formula pi r square by क्या चीज 4, उससे भी आपका निकल जाएगा। यानी क्वाड्रेंट के एरिया को निकाल लीजिए, फिर इस ट्रायंगल के एरिया को निकाल लीजिए। ट्रायंगल ओ ए डी दिया हुआ है, इसका हाइट दिया हुआ है, इसका बेस दिया हुआ है, तो उस केस में हम इस ट्रायंगल के एरिया को भी निकाल लेंगे। अब अगर हम क्या करें, इस क्वाड्रेंट के एरिया में से इस ट्रायंगल के एरिया को माइनस कर दें तो ये जो शेडेड रीजन है ना, उस रीजन का एरिया हमको पता चल जाएगा। तो इसी कॉन्सेप्ट पे काम करेंगे हम लोग। तो क्या है यहाँ पे theta is equal to 90 degree, हम इसको नहीं यूज कर रहे हैं, सीधे सीधे सिंप्लीफाई करना चाहते हैं, एरिया ऑफ क्वाड्रेंट की बात करेंगे। तो यहाँ गिवन that में आप अगर चाहें आर की value r is equal to 3.5 centimetre लिख दीजिए। ठीक है, उसी के साथ साथ O D is equal to लिख दीजिए कितना, 2 सेंटीमीटर राइट कर दीजिए। और आपके पास क्या है information, theta is equal to 90 है, लिख दीजिए, भले आप यूज करें या ना करें आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो theta is equal to 90 degree हमने ले लिया। अब क्या करते हैं, एरिया ऑफ क्वाड्रेंट की हम बात कर लें, तो एरिया ऑफ क्वाड्रेंट की हम बात कर लें is equal to लिखेंगे one by four pi r square लिखेंगे, ठीक, ये हो जाएगा आपका। फिर एरिया ऑफ ट्रायंगल की बात कर लें तो एरिया ऑफ, शॉर्ट में लिखते हैं ट्रायंगल के लिए, triangle O A D, O A D is equal to one upon two base into height होता है, ओ ए इंटू हाइट क्या हो जाएगा, ओ डी हो जाएगा। इस तरीके से लिख लिया हमने। अब क्या करते हैं, एरिया ऑफ शेडेड रीजन, ठीक है, एरिया ऑफ शेडेड, ठीक है, shaded region is equal to लिखेंगे। तो पहले हमने बताया था इसमें से इसको क्या करना, माइनस करना है, तो one upon two pi r, sorry one upon four है ये, one upon four pi r square minus one upon two into O A into O D, इसकी बात करनी है। अब सारा वैल्यू हम पुट करेंगे। वन अपान फोर हमारा क्या हो गया, ऐसे ही रहेगा, पाई के प्लेस पे हम थ्री पॉइंट वन फोर राइट कर देते हैं। आर की वैल्यू हमारे पास क्या है, three point five into three point five, तो three point five into three point five ले लेंगे। क्यों? क्योंकि स्क्वायर है इसलिए। माइनस वन बाई टू आप ले लीजिए, और फिर ओ ए की वैल्यू कितना, वो भी थ्री पॉइंट फाइव है, इसको लिख लेते हैं। ओ डी की वैल्यू कितना है, टू है, इसको भी राइट कर देते हैं। अभी क्या करिएगा, यहाँ से टू से इस टू को कैंसिल कर दीजिए, बचेगा थ्री पॉइंट फाइव। वहाँ से उस थ्री पॉइंट फाइव को हम कॉमन करके बाहर निकाल लेते हैं। तो चलिए वन, थ्री पॉइंट फाइव को हमने कॉमन कर लिया और यहाँ पे वन अपान फोर हो गया और थ्री पॉइंट वन फोर मिल जाता है, और एक थ्री पॉइंट वन फोर यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव आपको मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि एक तो बाहर चला गया, एक बचा रहेगा। फिर माइनस यहाँ पे ये चला गया बाहर, तो बचेगा आपका क्या चीज़, वन। ये हो गया। अब क्या करना है, यहाँ से इनको करना है मल्टीप्लाई और फोर से डिवाइड करना है। तो अगर हम चाहें डेसिमल को हटा के भी काम कर सकते हैं, नहीं तो सीधे सीधे चलिए हमने एलसीएम ले रखा पहले से ही, फोर को भेज देंगे यहाँ पे सिंप्लीफाई होने के लिए। चलिए भेज देते हैं, तो ये हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव ये वाला, और फिर ब्रैकेट में राइट करते हैं, रफ में हम कैलकुलेशन कर लें क्या चीज़, three point one four into multiplied by thirty five या थ्री पॉइंट फाइव, इससे मल्टीप्लाई तो करना ही करना पड़ेगा, तो कर लेते हैं। फाइव फोर या ट्वेंटी हो जाएगा, चलिए हमने ट्वेंटी को राइट कर दिया, ठीक है। और फिर यहाँ से फाइव वन जा फाइव, ये टू कैरी था तो कितना हो गया सेवन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन लिख दीजिए, थ्री फोर जा ट्वेल्व लिख दीजिए, वन कैरी हो गया, थ्री वन जा थ्री वन फोर हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, आप इसको लिख दीजिए और इनको ऐड कर दीजिए, नाइन हो गया, फाइव फोर नाइन हो गया, nine one ten, three digit पे यहाँ पर डेसिमल लगा दीजिए, यहाँ आपका ये हो गया। और इसी में क्या करना है, हमको फोर से डिवाइड करना है, तो फोर से डिवाइड कर दीजिए अब तुरंत यहीं पर, ताकि एक्यूरेट आपको आंसर पता चल जाए। फोर टू जा एट हो जाएगा, तो इसको आप लिख दीजिए टू, डेसिमल लगा दीजिए, हो गया ये ट्वेंटी नाइन। फोर सेवन जा ट्वेंटी एट होता है, तो इसको लिख दीजिए ट्वेंटी एट, वन हो गया, नाइन हो गया। फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो फोर फोर जा सिक्सटीन ले लीजिए, ये हो गया थ्री।
फिर से यहाँ थर्टी हो गया, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट हो गया, इसको राइट कर दीजिए चलिए, और ये फिर फाइव हो जाएगा। आप चाहें तो सिंप्लीफाई ऐसे करते चले जाएंगे। तो लिख दीजिएगा टू पॉइंट सेवन, यहाँ देखिए हम डेसिमल के बाद टू ही डिजिट लिखते हैं तो इसको फोर को हम फाइव बना देंगे, ठीक है, सेवन फाइव हो गया। फिर माइनस यहाँ क्या है, वन है, तो इस वन को राइट कर देते हैं। थ्री पॉइंट फाइव इसको क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर माइनस कर देंगे, तो माइनस करने के बाद से वन पॉइंट सेवन फाइव हो जाता है। और इसी को फिर से क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, और मल्टीप्लाई करते ही आपको आंसर मिल जाता है। तो one point seven five into multiplied by three point five ले लीजिए, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव हो गया, फाइव को यहाँ टू कैरी हो गया, फाइव सेवन या thirty five, thirty five plus two thirty seven हो जाएगा, सेवन यहाँ थ्री यहाँ, फाइव वन या फाइव थ्री एट हो जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन वन कैरी, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू हो जाएगा, टू यहाँ राइट कर दीजिए, ये हो गया टू, थ्री वन जा थ्री टू फाइव हो जाएगा, ये हो गया फाइव, ट्वेल्व हो गया, इलेवन हो गया, ये और ये सिक्स हो गया। थ्री डिजिट पे फिर से यहाँ डेसिमल लगा दीजिए, six point one two five centimetre square आपका यहाँ क्या होगा, ये टोटल आंसर हो जाएगा। देख सकते हैं हमने इसको क्या किया होगा, मल्टीप्लाई यहाँ किए हैं जस्ट, उसके बाद जो आंसर आ गया आ गया आपका हो गया आंसर। इस तरीके से शेडेड रीजन का एरिया आप क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं ऐसे ही सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन में भी हमको सेकंड आपका शेडेड रीजन का ही एरिया चाहिए, लेकिन यहाँ आप अगर देखें थोड़ा सा अलग तरीके का क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको सेक्टर का जो एरिया है, ठीक है, उस सेक्टर के ही एरिया को दो बार इस्तेमाल करना, कि यानी एक बड़ा सा सेक्टर होगा और उसमें एक छोटा सा सेक्टर होगा। उस बड़े वाले सेक्टर से छोटे वाले सेक्टर के एरिया को अगर हम माइनस कर देंगे तो हमारा जो शेडेड रीजन है वो शेडेड रीजन का एरिया हमको मिल जाता है। तो चलिए बड़ा वाला शेडेड रीजन, बड़ा वाला सेक्टर कौन है, ओ ए बी, ये देख रहे होंगे आप, उसमें से छोटे वाले सेक्टर के एरिया को माइनस कर देना है तो ये शेडेड रीजन आपको मिल जाएगा। लेकिन इसके लिए हमारे पास क्या क्या है, A B and C D are the respectively arcs. ये क्या है, आर्क है, ए बी एक आर्क है, सी डी एक आर्क है, उसमें रेडियाई दिया हुआ है एक का ट्वेंटी वन, यहाँ पे ट्वेंटी वन सेंटीमीटर, ये मिस्टेक हो गया, ये ट्वेंटी वन सेंटीमीटर ही है, तो चलिए राइट कर देते हैं। Concentric circle of radii twenty one centimetre and seven centimetre and centre at O, यहाँ पे बात करेंगे ये क्या हो गया आपका सेंटर हो गया, यहाँ से एक तो सेवन सेंटीमीटर का रेडियस हो गया और एक ट्वेंटी वन सेंटीमीटर का रेडियस हो गया, एंड और उसी के साथ साथ एंगल ए ओ बी दिया हुआ, ए ओ बी कितना है थर्टी डिग्री, ये भी हो गया। Find the area of the shaded region. तो इसके लिए हम क्या करते हैं, area of sector O A B की बात कर लें तो सबसे पहले वी हैव एरिया, यहाँ पे क्या क्या गिवन है उसको लिख देते हैं। गिवन that में, गिवन that में आपको क्या क्या मिलता है वो सब कुछ यहाँ लिख देना चाहिए हमको, ताकि पता रहे थीटा इज इक्वल टू कितना थर्टी डिग्री हमारे पास है। फिर उसी के साथ साथ यहाँ पे R one is equal to हम स्मॉल रेडियस को यहाँ पर दर्शा दे रहे हैं स्मॉल are से सेवन सेंटीमीटर, और capital R is equal to twenty one centimetre. इस तरीके से हमने इनको रिप्रेजेंट कर दिया। अब यहाँ पे एरिया ऑफ सेक्टर कौन सा लिखें, area of sector, कौन सा है, O A B, O A B is equal to sector के एरिया का फार्मूला पाई आर स्क्वायर, या पहले तो लिख देते हैं थीटा, थीटा अपन क्या चीज़ पाई थीटा, थीटा अपन थ्री सिक्सटी लिखेंगे, थ्री सिक्सटी इंटू क्या चीज़ पाई आर स्क्वायर लिख लेते हैं। तो यहाँ पे सारे वैल्यू को लिख लेते हैं, एक बार फिर से एक बार करते हैं। एरिया ऑफ सेक्टर कौन सा, कौन सा होगा, ओ सी डी है, O C D is equal to theta upon three sixty into pi capital R square, ये लिख दीजिएगा, ठीक है। अब क्या करना है, बड़े वाले सेक्टर से छोटे वाले सेक्टर को निकालना है। तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन, तो area of shaded region is equal to लिखेंगे तो एरिया ऑफ सेक्टर ये, तो इसको पूरा पूरा आप लिख देते हैं। एक मिस्टेक यहाँ पे हो गया, ये कैपिटल आर होना चाहिए क्योंकि बड़ा वाला सेक्टर का ये है। तो एरिया आप ओ ए बी देखेंगे, ओ ए बी जो हो बड़ा वाला, तो उसका रेडियस का कैपिटल आर हमने लिया, तो इसको कैपिटल आर बना देते हैं। और ये हो जाएगा हमारा, हमारा क्या चाहिए स्मॉल are का स्क्वायर, स्मॉल are का स्क्वायर बना लेते हैं। और ये दोनों वैल्यू को अब यहाँ यूज करेंगे हम, theta upon three sixty into pi R square minus theta upon three sixty into pi small R square. इस तरीके से क्या कॉमन हो रहा है उसको कॉमन कर लेंगे, पाई थीटा, ठीक है, बाई थ्री सिक्सटी कॉमन हो रहा है, हमने कॉमन कर लिया। अब ये हो गया R square minus R square, ये लिख लीजिए। थीटा की वैल्यू है थर्टी डिग्री रख देते हैं, पाई की जगह पर हम ट्वेंटी टू अपान सेवन लिख देते हैं, ट्वेंटी टू अपान सेवन, और ये हो गया थ्री सिक्सटी यहाँ का। और आर स्क्वायर माइनस आर यहाँ पे देखेंगे आर की वैल्यू क्या है, ट्वेंटी वन है, तो लिख दीजिए twenty one square minus seven square लिख दीजिए। अब क्या करेंगे, इस जीरो से जीरो को कैंसिल, और ये हो गया ट्वेल्व, ठीक है, और ये हो जाएगा आपका सिक्स, और ये हो गया इलेवन, इस तरीके से, यानी आपका बचा क्या इलेवन अपान इसको सेवन सिक्स या फोर्टी टू, फोर्टी टू लिख दीजिए, ठीक है। और फिर यहाँ पे इसको हम लिख देते हैं A square minus B square वाले फार्मूले पे, तो हो जाएगा ट्वेंटी वन माइनस सेवन और फिर हो जाएगा ट्वेंटी वन प्लस सेवन, ऐसे राइट कर देते हैं। ये हो गया eleven upon forty two into यहाँ पर ट्वेंटी वन से सेवन को माइनस करेंगे, यानी इलेवन माइनस सेवन कितना हो जाएगा फोर, ठीक है, और यहाँ पे बचता आपका क्या चीज़ फोर्टीन, और इंटू ये हो जाएगा ट्वेंटी एट, ठीक है। ये देखिएगा फोर्टीन से कैंसिल होता है, फोर्टीन टू जा और फोर्टीन थ्री जा, इस तरीके से ये क्या होगा आपका कैंसिल हो जाएगा। ओवरऑल आपको अगर देखने को मिले यहाँ से तो क्या मिल जाएगा, यहाँ देखिएगा इलेवन और ये हो गया ट्वेल्व, चलिए लिख लेते हैं eleven into twelve sorry fourteen into ये हो गया टू और अपान में क्या हो गया ये थ्री।
यहाँ पे इस थ्री से क्या कोई कैंसिल हो रहा है, नहीं हो रहा, तो सबको मल्टीप्लाई कर डालिए, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी एट। तो इलेवन इंटू क्या चीज़ ट्वेंटी एट राइट कर दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए, एट वन जा एट हो जाएगा, एट वन जा एट, ये हो गया टू टू, इसको ऐड करेंगे तो हो गया एट टेन थ्री हो गया थ्री हंड्रेड एट। और फिर थ्री हंड्रेड एट में आप करिएगा किससे मल्टी डिवाइड, थ्री से डिवाइड कर दीजिए। थ्री से डिवाइड अगर आप करते हैं तो आपको मिल क्या जाता है यहाँ पर देखेंगे, थ्री वन जा थ्री हो गया, वन हो गया, जीरो आप यहाँ पे ऐसे, सॉरी ये तो कैंसिल हो जाएगा, जीरो आप यहाँ बढ़ा के जीरो जीरो कैंसिल कर दीजिए, फिर आपका एट हो गया। और थ्री टू जा सिक्स होता है, इसको लिख दीजिएगा सिक्स टू, और फिर डेसिमल लगाइएगा तो हो जाएगा ट्वेंटी, थ्री नाइन जा एटीन होता है, थ्री नाइन जा एटीन लिख दीजिए, नो नो थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन होता है, सिक्स थ्री जा एटीन ले लीजिए, सिक्स थ्री जा एटीन ये हो गया। फिर से यही प्रक्रिया चलती रहेगी। तो ओवरऑल आपको मिलेगा क्या चीज़ यहाँ पर one hundred two point six centimetre square यहाँ का आंसर आपका। यहाँ पे ये क्या होगा, ऐसे ही सिंप्लीफाई हो जाता है। एक बार फिर से देख लीजिएगा, थर्टी डिग्री था ये, थर्टी के प्लेस पे थर्टी, थर्टी लिख दिया गया थीटा के प्लेस पे, जीरो से जीरो कैंसिल, थ्री से तो थर्टी सिक्स को कैंसिल किया गया तो ये ट्वेल्व हो गया। और फिर यहाँ पे ये ट्वेंटी टू था तो टू से इसको कैंसिल किया गया, टू से इसको कैंसिल किया गया, तो ये हो जाएगा आपका क्या चीज़ इलेवन, और ये हो जाएगा क्या आपका सिक्स। और उसी के साथ साथ सिक्स और फोर को आपको मल्टीप्लाई करना है, सिक्स सेवन जा क्या होता है फोर्टी टू, ये होता है फोर्टी टू। और फिर यहाँ से आप अगर देखें तो A square minus B square फार्मूले से ट्वेंटी वन माइनस सेवन और ट्वेंटी वन प्लस सेवन हम लिख देंगे। ट्वेंटी वन से सेवन को माइनस करेंगे तो हो जाएगा कितना ये फोर्टीन, और इन दोनों को ऐड कर देंगे हो जाएगा ट्वेंटी एट। अभी देखें तो ये फोर्टीन से दोनों कैंसिल हो रहा है, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट होता है, फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू होता है। और फिर इनको क्या करते हैं इलेवन, फोर्टीन और टू को मल्टीप्लाई और अपान में क्या है थ्री, मल्टीप्लाई करने के बाद थ्री से क्या कर देंगे डिवाइड कर देंगे, तो one hundred two point six centimetre square आपका क्या होता है आंसर कंप्लीट हो जाता है। तो इस तरीके से ये था आपके इंपॉर्टेंट दो क्वेश्चन। इसके बेसिस से आप क्या कर सकते हैं और भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर हमने क्या किया, सेक्टर के फार्मूले को ही इस्तेमाल करते हुए कुछ शेडेड रीजन को कैलकुलेट किया। और ऐसे ही आपको और भी क्वेश्चन मिलते हैं जहाँ पे सेक्टर के फार्मूले से शेडेड रीजन को कैलकुलेट करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस पे बनता है, अगर आप प्रैक्टिस रखें तो सभी के सभी क्वेश्चन क्या कर सकते हैं बड़े आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो मिलते हैं इसी प्रकार के कुछ और वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, बाय बाय।